हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त राहुल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Techo Bharat. तो दोस्तों, आज इस video में मैं बताऊंगा कि कैसे आप स्मॉल स्केल पे business Start कर सकते हैं। जिन भाइयों पे, जिन बहनों पे कम पूंजी है वो भी business कर सकते हैं। उस business को कैसे कर सकते हैं वो सारी चीज़ें मैं इस video में कवर करूंगा कि आप किस तरीके से छोटा business, जिसे Hindi में भी कहते हैं laghu udyog, उसको आप कैसे शुरू कर सकते हैं और आपको किस तरीके से उसमें मुनाफा आप कमा सकते हो, तो उस बारे में आप इस video में चर्चा करेंगे। तो video को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, जैसा कि देखा गया है कि इंडिया के अंदर बहुत से business खुले हुए हैं। हर कोई आज के टाइम में business करना चाहता है कि किसी तरीके से वो बिजनेसमैन बन जाए, क्योंकि आज के टाइम में नौकरियां इतनी है नहीं और हर कोई छोटे हो या बड़ा हो business ज़रूर करना चाहता है। क्योंकि business एक सबसे बड़ी बात यह है कि उसमें फ्रीडम होती है कि कभी भी आप अपने काम पे जा सकते हो और आपके लिए मतलब कोई टाइम बाउंडेशन नहीं होती। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यही है कि business में आपको सबसे ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, लेकिन उसी के हिसाब से आप उसमें मुनाफा भी कमाते हो। मुनाफा इन द सेंस कि आप जितना काम करोगे उतना ही आप उसमें प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। जितना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करोगे तो आपका business उतना ज़्यादा बढ़ेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि हम अगर छोटा business Start करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा। तो आपको अगर मन में है कि कोई business करना है और business करना चाहते हो तो आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी किसी भी business को शुरू करने से पहले। अगर आप उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो I hope और हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप उसमें साम कामयाब होंगे और आपका business भी ग्रो करेगा। अगर आप अच्छे से business को करना चाह रहे हो तो कुछ तथ्य आपको अपने माइंड में क्लियर करने होंगे और उन पॉइंट्स के बेस पे ही आप Start कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो कि कैसे business Start करना है तो वो चीज़ें सारी की सारी इस video में दी जाएंगी, बताई जाएंगी स्टेप बाय स्टेप। तो आप उन चीज़ों को समझने की कोशिश करना और video को आगे करके या पीछे करके देखोगे तो शायद आपको चीज़ें ना समझ में आए। तो चीज़ों को समझना है तो आपको प्रॉपर video को देखना पड़ेगा, तभी आपको क्लियर होगा। अगर आप छोटे स्केल पे कोई business करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। जैसे अगर आप इंडियन हो, मतलब कि भारत में ही रहते हो तो वो आप भारत में बिजनेस laghu udyog जिसे कहते हैं, छोटे पैमाने पे होते हैं, जिन्हें Small Business भी कहा जाता है। तो इस Small Business ऐसे होते हैं जो कम पूंजी से Start होते हैं और धीरे धीरे ये बिग Business में भी बन जाते हैं, लेकिन पहले इनमें पूंजी कम लगती है और पूंजी पूंजी कम करने लगने से इसमें उतना ही उसी के हिसाब से प्रॉफिट होता है। अब बात करते हैं कि अगर आपको ये बिज़नेस करना है तो कैसे आप इसको कर सकते हो। तो कुछ steps को आपको इसमें follow करना पड़ेगा। वो steps मैं बताता हूँ कि किस तरीके से आप Start कर सकते हो इस बिज़नेस को। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बिज़नेस सेलेक्ट करना है कि आप किस तरीके का बिज़नेस करना चाहते हो, क्योंकि सबसे पहले माइंड में ये क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि मुझे किस चीज़ का बिज़नेस करना है। कि जिस चीज़ का आप बिज़नेस करना चाहते हो वो छोटे पैमाने पे करना चाहते हो, उस चीज़ को सेलेक्ट करना होगा। कोई भी चीज़ हो सकती है, किसी भी चीज़ का आप बिज़नेस कर सकते हो छोटे पैमाने पे, वो कोई भी चीज़ हो, हो सकती है। तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए कि हाँ मेरे को इस चीज़ का बिज़नेस कर। फिर उसके बाद आपको दूसरा पॉइंट ये देखना है कि उसके ऊपर हमें रिसर्च करनी है, एनालाइज करना है कि इस बिज़नेस को अगर मैं करता हूँ तो इसमें मुनाफा लॉस कितना हो सकता है, किस तरीके से इसमें पूंजी लगेगी और क्या-क्या इसमें मेरे को काम करना पड़ेगा। इस तरीके से आपको सेकंड स्टेप में उसको ऊपर रिसर्च करनी है, तभी आप उस बिज़नेस को कर पाओगे सक्सेस। तीसरा पॉइंट ये है कि आपको पूरी प्लानिंग बनानी पड़ेगी उस बिज़नेस को करने के लिए। पूरी आपके पास प्लानिंग होनी चाहिए कि किस तरीके से आपको उसका प्लान बनाना है, कि कितना पैसा इन्वेस्टमेंट करना है, कितना रिज़र्व में रखना है, कहाँ पे पहले इस्तेमाल करना है पैसे को, कितना इस्तेमाल करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्लानिंग करनी होगी, क्योंकि बिज़नेस को करने से पहले प्लानिंग भी ज़रूरी है। अब ये तीन स्टेप के बाद चौथा स्टेप आता है कि आपको अपना बिज़नेस रजिस्टर्ड करना होगा, मतलब लीगलाइज करना होगा। अगर आप अपने बिज़नेस को लीगलाइज करोगे तो वो गवर्नमेंट की नज़र में भी लीगल रहता है। तो उसमें क्या होता है कि अगर आपको लोन की ज़रूरत होती है तो लोन गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करा देती है। क्योंकि लघु पॉइंट ये है कि आपको अपना बजट और इन्वेस्टमेंट डिटरमाइन करना होगा, निर्धारित करना होगा कि कितना आपका बजट है। जैसे एक लाख का है, दो लाख का, चार लाख, पाँच लाख, आंकड़ा कुछ भी हो सकता है, आपके ऊपर है कि आप उस बिज़नेस में कितना पैसा लगाना चाहते हो। तो बजट आपको मेंटेन करके चलना है और उसमें आपको ये भी मेंटेन करना है कि मेरे को कितना इसमें से इन्वेस्टमेंट करना है कि मेरे पास पैसा इतना रहे कि अगर कोई दिक्कत आती है तो मैं उसे रिकवर कर सकूँ। तो इस तरीके से आपको मेंटेन करना है। ये पांचवा पॉइंट है, आप लिख लेना कि किस तरीके से छोटे उद्योग को चलाने के लिए एक पूरी सिंक्रोनाइज प्लानिंग बनाई जाती है, स्टेप बाय स्टेप follow किए जाते हैं। तो वो स्टेप बाय स्टेप आप follow करोगे तो एक छोटा बिज़नेस आप आराम से खो। छठा पॉइंट ये आता है कि जो भी आपने प्लानिंग बना ली अब तक, अब आपके ऊपर डिपेंड है कि जो प्रोडक्ट या सर्विस आप सेल करना चाहते हो तो वो सेल ज़्यादा से ज़्यादा हो। सेल्स पे आपको ज़्यादा फोकस करना है कि सेल्स पे ज़्यादा फोकस करोगे तो उससे जो मुनाफा आएगा, जो अर्न होगा, तो वो आपके बिजनेस का प्रॉफिट होगा और जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा आपका बिजनेस उतना ही ज़्यादा ग्रोथ करेगा। सातवां पॉइंट यह है कि आपको अपने बिजनेस पे पूरा ध्यान, पूरा फोकस करके करना है। ये नहीं कि business Start कर दिया, कहीं दूसरा काम करने लगे, बिजनेस पे ध्यान नहीं देना। तो बिजनेस पे पूरा ध्यान देना है, तभी आप उस पर ग्रोथ कर पाओगे। फाइनली अब लास्ट पॉइंट यह रह गया है कि अगर आपका बिजनेस चल पड़ता है, मतलब थोड़ा रन करने लगता है, तो आपको सोचना है कि उसको नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेके जाया जा सकता है। कि आपको नई एक तरीके से कुछ ऐसी चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी होंगी जिससे कि आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज में कुछ इजाफा हो, वो अच्छी और सुधरें और इम्प्रूव हों। और जितनी ज़्यादा सर्विसेज और प्रोडक्ट्स इम्प्रूव होंगे, आपकी सेल्स उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी और आप अपने एक लेवल से दूसरे लेवल तक बिजनेस को ले जा सकते हो। ये तभी ले जा सकते हो जब आप अपने अंदर ऐसी सोच, ऐसी मेंटलिटी रखोगे कि मेरे को अपना बिजनेस जो चल रहा है, जिस ग्रोथ रेट पे है, उससे दूसरे ग्रोथ रेट पे उसको ले जाना है। तो उस ग्रोथ रेट पे ले जाने के लिए आपको कम से कम नई नई चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी होंगी जिससे आपका बिजनेस ग्रोथ कर पाए। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, जब आप इस बिज़नेस को करने जा रहे हो, कोई भी बिज़नेस को करने से पहले आपको वहाँ के लोकल एरिया की ज़रूर जानकारी लेनी है। लोकल एरिया की जानकारी इन द सेंस इसलिए लेनी है कि वहाँ के लोगों के बारे में पता लग पाए कि जिस प्रोडक्ट को आप सेल कर रहे हो, जो भी प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हो या सर्विस को देना चाहते हो, तो क्या वहाँ पे कोई और कंपनी या कोई और बंदा तो वहाँ ऑर्गेनाइज नहीं किया हुआ है उस काम को। अगर उसने ऑर्गेनाइज किया हुआ है तो वो किस तरीके से सर्विस और प्रोडक्ट कस्टमर तक डिलीवर करता है, क्या आप उससे बेहतर डिलीवरी दे सकते हो प्रोडक्ट की और सर्विसेज की। अगर ऐसा आप कर तरीके से दोस्तों आप छोटे स्केल पे अपना बिजनेस कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि कोई बिजनेस करना चाहते हो तो ये स्टेप्स मैंने कुछ आठ स्टेप्स निकाले थे, जो आठ स्टेप्स को फॉलो करके आप छोटा सा धंधा, छोटा सा business Start कर सकते हो, लेकिन पूरी प्लानिंग के साथ। अगर आप सारी पूरी प्लानिंग यूज़ करोगे, पूरे तरीके से यूज़ करोगे, तो आप अच्छे से काम कर पाओगे और अपना बिजनेस ग्रोथ कर पाओगे। तो दोस्तों इस video में मैंने आपको सारी डिटेल बताई कि किस तरीके से आप छोटे स्केल पे business Start कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, और आपको मेरा वर्क अच्छा लगता है, काम अच्छा लगता है तो आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस video में इतना ही, फिर मिलूँगा मैं आपसे नई video में और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।